Hello everyone, welcome to the lesson session academy. तो हमने जैसे कि लास्ट वीडियो में chapter number four sorting material into groups हमने शुरू कर दिया था। इसमें से हमने काफ़ी सारी चीज़ें देखी कि कौन कौन से डिफरेंट डिफरेंट ऑब्जेक्ट हमारे आसपास पाए जाते हैं, कैसे ऑब्जेक्ट जो है वो डिफरेंट मटेरियल से भी मिलके बन सकते हैं, सेम मटेरियल से भी मिलके बन सकते हैं और काफ़ी सारे ऑब्जेक्ट में बहुत सारे मटेरियल जो होते हैं वो कॉमन भी होते हैं। उसके बाद हमने मटेरियल्स की प्रॉपर्टीज़ के बारे में देखा था, हार्डनेस देखा, लस्चर देखा, इनकी शाइनिंग प्रॉपर्टीज़ देखी, उसके एग्जाम्पल्स देखे। और उसके बाद हमने सॉल्युबिलिटी के बारे में देखा कि कौन सी चीज़ें वाटर में सॉल्युबल है, घुलनशील है और कौन सी चीज़ें अघुलनशील यानी इनसॉल्युबल है। उसके बाद हमने लिक्विड सब्सटेंस को भी देखा कि ऑयल कैसे वाटर के ऊपर एक लेयर बना लेता है और वो डिजॉल्व नहीं होता, घुलता नहीं है वाटर में। अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक है ट्रांसपेरेंसी। तो ट्रांसपेरेंसी का मतलब क्या, वर्ड से आपको पता है ट्रांसपेरेंसी का मतलब होता है ट्रांस मतलब कि आर पार दिखना, कोई भी चीज़ ट्रांसपेरेंट हो तो उसको हम ट्रांसपेरेंसी बोलते हैं। कोई भी चीज़ जिसके हम आर पार देख सकते हैं, ऐसे सब्सटेंस या फिर जिसके हम आर पार देख सकते हैं, जैसे कि उसको हम बीच में रख दें उस सब्सटेंस को और अगर हम एक साइड खड़े हैं तो हमें दूसरी साइड की जो व्यू है वो क्लियरली दिखे, यानी कि ट्रांसपेरेंट हो, तो वैसी चीज़ को हम क्या कहेंगे, ट्रांसपेरेंट कहेंगे। डेफिनेशन ये भी कह सकते हैं कि कोई भी ऐसी चीज़ जिसके लाइट जो है उसके आर पार पास हो सके, कोई भी ऐसा सब्सटेंस जिसमें से लाइट की जो रेज है, रोशनी जो है वो क्लियरली पास हो सके, तो हमें क्या हो जाएगा, उसके आर पार की चीज़ें दिखाई देंगी और उस सब्सटेंस को हम क्या कहेंगे, वो ट्रांसपेरेंट सब्सटेंस है। और ट्रांसपेरेंट सब्सटेंस ये जो प्रॉपर्टी है किसी भी सब्सटेंस की, कि हाँ अगर हम कहेंगे कि प्लास्टिक प्लास्टिक के अंदर ट्रांसपेरेंट प्रॉपर्टी है, तो इस पूरी प्रोसेस को हम क्या कहेंगे, ट्रांसपेरेंसी। ट्रांसपेरेंसी एक प्रोसेस है, फेनोमेना है, या फिर एक प्रॉपर्टी कह सकते हैं किसी भी सब्सटेंस की कि हाँ इसके अंदर ट्रांसपेरेंसी प्रॉपर्टीज पाई जाती है। अब इसके कुछ एग्जाम्पल है glass, water, air and some plastic. सारे प्लास्टिक ट्रांसपेरेंट नहीं बनाए जाते, कुछ ओपेक भी होते हैं। अगर वो कलरफुल होंगे, कि अगर मान लो रेड कलर का कोई प्लास्टिक है तो हम उसके आर पार की चीज़ें नहीं दिखेगी, सिर्फ रेड कलर दिखेगा। बट कुछ ऐसी प्लास्टिक्स होती है जिसके आर पार दिखता है, वो ट्रांसपेरेंट होती है। ग्लास तो आपको सबको ही पता है, ग्लास आपने विंडोज़ में देखा होगा, तो उसके विंडो का जो ग्लास होता है उसके आप आर पार चीज़ें देख सकते हो। जैसे कि शॉप्स में आप देख सकते हो, शॉपकीपर क्या करता है, ऐसे ऐसे बॉक्सेस में अपनी चीज़ें रखता है जिससे कस्टमर को दूर से वो चीज़ें दिख सके ट्रांसपेरेंट बॉक्सेस में, ताकि कस्टमर्स को विजुलाइज कर सके, देख सके बाहर से और चूज़ कर सके कि उनको क्या लेना है क्या नहीं लेना है। तो वो शॉपकीपर भी जो अपना सामान होता है वो ट्रांसपेरेंट बॉक्स में रखता है। तो ये था ट्रांसपेरेंट प्रॉपर्टीज। तो कुछ एग्जाम्पल्स होते हैं जो ट्रांसपेरेंट होते हैं। अब कुछ ऐसे भी सब्सटेंस होंगे जो ट्रांसपेरेंट नहीं होंगे, तो उसको हम क्या कहेंगे, उसको हम कहेंगे ओपेक।
तो ये क्या होता है, ओपेक सब्सटेंस। ऐसे सब्सटेंस जिसके हम आर पार नहीं देख सके या फिर जिसके आर पार लाइट पास ना हो सके, लाइट जो है उसकी एक तरफ से दूसरी तरफ पास नहीं हो सकती, इसीलिए हमें उसके आर पार की चीज़ें नहीं दिखेगी। तो ऐसे सब्सटेंस को हम क्या कहेंगे, ओपेक सब्सटेंस। तो सम मटेरियल्स जो होते हैं through which you are not able to see, जिसके आर पार आप देखने के लिए सक्षम नहीं हो, तो हम उसको क्या कहेंगे, ओपेक मटेरियल या ओपेक सब्सटेंस भी कह सकते हैं। तो इसके एग्जांपल आपको आर पार दिखेगा, क्लोज वुडन बॉक्स। अब कोई लकड़ी का डब्बा है तो ऑब्वियसली लकड़ी के आस पास आप नहीं देख सकते आर पार। कार्डबोर्ड है, कार्टून, मेटल कंटेनर, आप कोई लोहे का सामान है तो आप उसको, लोहे का सामान आप अगर सामने रख दो तो उसके आस पास आर पार आपको चीज़ें नहीं दिखाई देगी। इवन अगर आप वॉल को ले लो, दीवार को ले लो, दीवार में जो होता है उसके भी आर पार चीज़ें आपको नहीं दिख सकती, तो वो भी क्या है, ओपेक मटेरियल, ओपेक सब्सटेंस है। तो ये सारे एग्जाम्पल है ओपेक मटेरियल के। अब एक तीसरा तीसरा टर्म है जिसको हम कहते हैं ट्रांसलूसेंट। आपको चीज़ें दिख रही हैं उसके आर पार, लेकिन वो क्लियर नहीं है, थोड़ी ब्लर सी पिक्चर दिख रही है, तो ना हम उसे ओपेक कहेंगे ना हम उसे ट्रांसपेरेंट कहेंगे, उसे हम क्या कहेंगे, ट्रांसलूसेंट कहेंगे। तो ऐसे मटेरियल को क्या कहते हैं, ट्रांसलूसेंट। तो इसी के ऊपर आपकी एक्टिविटी नंबर सिक्स है। उसके पहले हम ये डायग्राम देख लेते हैं। इस डायग्राम से आपको तीनों टर्म्स जो है वो ईजिली पता चल जाएगी। तो इसके अंदर क्या है, फर्स्ट जो पिक्चर है उसमें आपको पता चल रहा है कि ये जो पेपर है बिल्कुल क्लियर पेपर है, व्हाइट कलर का पेपर है, इसके आर पार उसकी उसका फेस नहीं दिख रहा। हम इधर से देखेंगे तो हमें उसका फेस नहीं दिख रहा है, इसका मतलब क्या है, जिसके आर पार कोई चीज़ें नहीं दिख रही तो ये ओपेक है। अब अगर लास्ट पिक्चर देखें तो इसमें क्या उसका फेस बिल्कुल क्लियर दिख रहा है हमें आर पार। तो इस पेपर के आर पार क्या है, ये जो भी मटेरियल इसने ले रखा है उसके आर पार हमें चीज़ें दिख रही है, तो इसे हम ट्रांसलूसेंट कहेंगे, नहीं ट्रांसपेरेंट कहेंगे, ट्रांसपेरेंट। अब ये जो है इसके आर पार आपको चीजें दिख, उसका फेस नहीं दिख रहा आपको इसमें, लेकिन हाँ कुछ स्ट्रक्चर दिख रहा है कि हाँ कुछ फेस लाइक स्ट्रक्चर है, यहाँ पे ब्लैक ब्लैक है, यहाँ पे ग्रे कलर का है, तो आपको ना तो क्लियर दिख रहा है ना ही आप ये कह सकते हो कि आपको कुछ भी नहीं दिख रहा। तो जो बीच की कंडीशन होती है इसे हम क्या कहते हैं, ट्रांसलूसेंट। तो ये जो मटेरियल इसके हाथ में ये है ट्रांसलूसेंट मटेरियल, ट्रांसलूसेंट। तो ट्रांसलूसेंट प्रॉपर्टीज के बेस पे आपकी एक्टिविटी नंबर सिक्स है। तो इसमें आपको क्या करना है, एक शीट लेनी है और फिर उसको बल्ब के पास में रख देना है और फिर उस पर कुछ नोट बनाना है, मतलब कुछ लिखना है। तो एक आपने शीट ले ली, फिर उसको बल्ब के सामने रख दिया, उसके बाद आपको यहाँ पे कुछ लिखना है, कुछ नोट बना लिया, मतलब नोट नहीं बनाना है यहाँ पे, make a note of your observation, मतलब आपने क्या देखा। लाइट के सामने अगर आप पेपर को रखें तो आपको कैसा दिखेगा, पेपर है ऑब्वियसली कुछ नहीं दिखेगा, क्योंकि यहाँ पे भी क्या है, ये एग्जाम्पल भी पेपर का है, इसको भी अगर आप लाइट के आगे से भी देखें तो आपको कुछ नहीं दिखेगा। तो यहाँ पे आपने देख लिया कि अभी आपको कुछ नहीं देख रहा, आपने अपनी ऑब्जर्वेशन देख ली। अब उस पेपर पे क्या करेंगे आप, two to three drops of oil डालेंगे।
उस पर आपने क्या किया, कुछ ड्रॉप्स ऑफ ऑयल डाल दिए। पहले आपने बल्ब के आगे देखा, आपको कुछ नहीं दिख रहा, अब आपने उस पेपर पे क्या कर दिया, स्प्रेड कर दिया ऑयल। तो अब ऑयल स्प्रेड करने के बाद दोबारा से जब आप लाइट बल्ब के आगे देखेंगे उस पोर्शन को, तो जहाँ पे ऑयल स्प्रेड हुआ है उसको आप अगर आप ध्यान से देखेंगे तो आपको थोड़ी सी चीज़ें आर पार दिखने लग जाएंगी, बट वो क्लियर नहीं होंगी, लेकिन वो थोड़ी सी आर पार चीज़ें होंगी। तो जो पेपर पहले हमारा ओपेक था, अब वो क्या हो गया, थोड़ा थोड़ा दिखने के बाद उसके अंदर कौन सी प्रॉपर्टी आ गई, ट्रांसलूसेंट की। तो जिसमें आप, आपको क्लियर नहीं दिख रहा और ना आप ये कह सकते हो क्लियर दिख रहा है या नहीं दिख रहा है, तो वो ब्लर सी पिक्चर दिखती है। तो ऐसे मटेरियल को क्या कहेंगे, ट्रांसलूसेंट। तो the material through which object can be seen but not clearly, मतलब आप देख रहे हैं लेकिन क्लियर नहीं देख रहे हैं, तो वैसे मटेरियल को क्या कहेंगे, ट्रांसलूसेंट। तो ये आपकी थर्ड प्रॉपर्टी थी। तो यहाँ पे आप एक और एग्जांपल देख सकते हैं। आप जनरली आपने कर रखा होगा, जब आप टॉर्च देखते हैं, टॉर्च के ऊपर आप ऐसे हाथ रखेंगे तो आपको क्या होगा, लाइट are पार होगी, ऐसा आपको कुछ ऐसा स्ट्रक्चर दिखेगा, थोड़ा ऐसा लगेगा कि आपके हाथों में से लाइट आ रही है, लेकिन वो प्रॉपर लाइट नहीं दिखती आपको, टॉर्च का शीशा नहीं दिख रहा आपको अपने हाथ के ऊपर से अगर आप देखेंगे तो आपको टॉर्च नहीं दिखेगा क्लियर, बट वो कुछ दिखेगा कि हाँ उसके नीचे कोई लाइट ऑब्जेक्ट है, मतलब ऐसा कोई ऑब्जेक्ट है जिसमें से लाइट आ रही है, तो आपको थोड़ा थोड़ा पता चल रहा है। तो ये जो इस टाइम पे जो आपका पाल्म है, जो आपका हाथ है, वो भी कैसे कैसे वर्क कर रहा है, एक ट्रांसलूसेंट मटेरियल की तरह वर्क कर रहा है, ट्रांसलूसेंट। तो ये भी क्या है, यहाँ पे आपका पाल्म जो है वो एक ट्रांसलूसेंट मटेरियल है। तो अलग अलग प्रॉपर्टीज़ के बेस पे हम चीज़ों को डिवाइड कर सकते हैं, ग्रुप्स ग्रुप्स में बांट सकते हैं। तो ये आपका चैप्टर था, आपका चैप्टर यहाँ पे कंप्लीट हो जाता है। तो अब हमारा चैप्टर फोर जो है वो कंप्लीट हो चुका है। अब हम उसके क्वेश्चन आंसर डिस्कस करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं क्वेश्चन आंसर से। क्वेश्चन वन है हमारा, name five object which can be made from wood. तो वुड से कौन सी पांच चीज़ें बनी है, बस आपको उसके नाम बताने हैं। काफ़ी सारी चीज़ें मे बी आप बोल सकते हो डोर, फर्नीचर में सोफ़ा, टेबल, चेयर, तो ये सारी चीज़ें क्या वुड की बनी है, कि टॉयज़ भी कुछ वुड के बन, बनते हैं, तो आप वो भी एग्जाम्पल दे सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, select those object from the following which shine. तो ऐसे ऑब्जेक्ट्स हमें देखने हैं इनमें से जो कि जिनके अंदर शाइनिंग प्रॉपर्टी होती है। तो ग्लास बॉल, तो जनरली शाइनिंग प्रॉपर्टी जो होती है वो सिर्फ मेटल्स के अंदर ही प्रेजेंट होती है, तो ग्लास बॉल मेटल नहीं होता, प्लास्टिक टॉय भी नहीं होते, लेकिन स्टील का जो स्पून है वो एक मेटल है, तो इनके अंदर शाइनिंग प्रॉपर्टी होगी, कॉटन शर्ट में भी नहीं होगी। तो यहाँ पे सिर्फ एक ही ऑब्जेक्ट है जिसके अंदर शाइनिंग प्रॉपर्टी होती है। नेक्स्ट है मैच the following. तो इसमें हमें कुछ ऑब्जेक्ट दिए हुए हैं और कुछ मटेरियल दिए हुए हैं, तो ये ऑब्जेक्ट किन मटेरियल से बने हैं हमें इनके मैच करने हैं। तो फर्स्ट है हमारा बुक। तो बुक जो ऑब्जेक्ट है वो कौन से मटेरियल से बना होता है, बुक जो है वो पेपर से बनता है। टम्बलर जो है वो ग्लास ऑब्जेक्ट है, तो इसका मटेरियल जो होता है वो ग्लास होता है। चेयर जो है वो वुड की भी हो सकती है, प्लास्टिक की भी हो सकती है, बट जनरली जो चेयर है वो वुड की ही बनाई जाती है। टॉयज़ जो होते हैं वो प्लास्टिक के होते हैं और शूज़ जो होता है वो लेदर का होता है। तो ये सारे ऑब्जेक्ट के इनके रिस्पेक्टिव मटेरियल्स थे।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा ट्रू एंड फॉल्स का। तो फर्स्ट हमारा stone is transparent while glass is opaque. ऐसा हो सकता है? स्टोन ट्रांसपेरेंट नहीं है, पहला स्टेटमेंट ही हमारा गलत हो गया। तो ग्लास ओपेक, यहाँ पे हम ये देख लेते हैं, एक्चुअली में ये हमारी स्टेटमेंट फॉल्स हो चुकी है, बट ग्लास जो है वो ओपेक भी नहीं होता, ग्लास जो है वो ट्रांसपेरेंट होता है, तो ये भी हमारा फॉल्स है। A notebook has lustre while eraser does not. तो एक नोटबुक के अंदर लस्चर यानी कि शाइनिंग प्रॉपर्टी होती है, लेकिन इरेजर के लिए अंदर नहीं होती। तो यहाँ पे हमारा आधा स्टेटमेंट जो हम यहाँ तक पढ़ेंगे, नोटबुक हैज़ लस्चर, ये हमारा फॉल्स है, क्योंकि नोटबुक के अंदर लस्चर प्रॉपर्टी नहीं होती, ये मेटल्स नहीं होते। But eraser does not, eraser में भी नहीं होती, तो ये हमारी चीज़ सही है, बट ये हमारा स्टेटमेंट गलत है, तो ये ओवरऑल स्टेटमेंट जो हमारी वो फॉल्स हो जाएगी। नेक्स्ट हमारा chalk dissolves in water. Chalk को अगर हम पाउडर फॉर्म में कर दें तो क्या वो उसके अंदर वो डिजॉल्व हो जाएगा वाटर के अंदर? नहीं, वो पाउडर फॉर्म में सेटल डाउन हो जाएगा बॉटम पे, तो ये भी हमारी स्टेटमेंट हो गई फॉल्स। नेक्स्ट है piece of wood floats on water. तो अगर हम वुड का टुकड़ा डाल दें पानी में तो क्या वो फ्लोट करेगा? आप ये करके देख सकते हैं, बट जनरली वुड जो है वो फ्लोट ही करेगा, वो सेटल डाउन नहीं होगा, क्योंकि वुड जो होता है वो हैवी नहीं होता, लाइट ऑब्जेक्ट लाइट ऑब्जेक्ट्स में आता है। अब पीस ऑफ वुड बोला है, इसीलिए पीस ऑफ वुड जो होगा वो लाइट ऑब्जेक्ट होगा। नेक्स्ट है sugar does not dissolve in water. Sugar अगर हम वाटर में डालेंगे तो वो क्यों नहीं डिजॉल्व होगी? जब हम लेमन जूस बनाते हैं या चीनी पानी बनाते हैं तो उसके हम चीनी पानी के अंदर डिजॉल्व करते हैं, तो चीनी जो है वो पानी के अंदर डिजॉल्व हो जाती है। तो ये स्टेटमेंट भी गलत हो गया क्योंकि यहाँ पे लिखा है not dissolve. Oil mixes with water. Oil mix हो सकता है वाटर के साथ? नहीं, हमने चैप्टर में ही पढ़ा था ऑयल जो है वाटर के ऊपर एक लेयर बना लेता है, कभी भी मिक्स नहीं होता। तो ये भी हमारी स्टेटमेंट हो गई फॉल्स। सैंड जो है वो settle down in water, yes, क्योंकि सैंड जो है वो कभी भी डिजॉल्व नहीं होती, वो सेटल डाउन हो जाती है बॉटम में वाटर के जाके। Vinegar dissolve in water, yes, vinegar जो एक लिक्विड सब्सटेंस है सिरका, तो वो ईजिली डिजॉल्व हो जाता है वाटर के अंदर, तो ये भी हमारी ट्रू होगा। अब नेक्स्ट है हमारा given below the names of some object. तो यहाँ पे आपको कुछ लिस्ट दी है ऑब्जेक्ट्स की, अब इसको आपको डिस्टिंग्विश करना है। ए और बी पार्ट में दो क्वेश्चन दिए हैं, एक फर्स्ट में है round shape and other shape में ग्रुप करना है, राउंड शेप वाले ऑब्जेक्ट अलग और अदर शेप वाले अलग। तो वाटर, हमारा वाटर क्या आएगा, राउंड शेप में नहीं आता, तो ये हमारा अदर्स में आ जाएगा। बास्केटबॉल, बास्केटबॉल राउंड होती है तो ये राउंड में आ जाएगा। ऑरेंज भी राउंड होता है, सर्कुलर होता है, तो ये भी सर्कुलर में आएगा। चीनी जो है वो स्क्वायर शेप की होती है, तो राउंड में नहीं है, तो यहाँ पे हमारी अदर्स में आ जाएगी। ग्लोब जो है ये राउंड होता है तो ये राउंड में आ जाएगा। एप्पल राउंड नहीं होता तो एप्पल राउंड में नहीं आएगा, ये अदर्स में आएगा। अब ईदन पिचर, तो ये भी जो है वो राउंड, ये जो है मटका, ईदन पिचर क्या होता है, ये मटका होता है, तो मटका भी राउंड शेप में आ सकता है, तो मटका भी हमारा राउंड शेप में आ गया।
नेक्स्ट है हमारा ईटेबल एंड नॉन ईटेबल। अब इन्हीं ऑब्जेक्ट को हमें दो ग्रुप में बांटना है, जिसमें एक जो ऑब्जेक्ट होंगे ग्रुप में वो सारे ईटेबल होंगे और दूसरे में नॉन ईटेबल होंगे। तो वाटर को क्या हम खा सकते हैं? नहीं खा सकते, तो ये नॉन ईटेबल में होगा। बास्केट भी नॉन ईटेबल। तो ऑरेंज और शुगर ये हमारी खाने वाली चीज़ें हैं, तो ये दोनों क्या हो जाएंगी, ईटेबल ग्रुप में आएंगे। एप्पल भी खाने वाला है तो एप्पल भी ईटेबल में आएगा। बाकी ग्लोब और मटके को तो हम खा नहीं सकते, तो ये नॉन ईटेबल्स में आएंगे। नेक्स्ट है हमारा लिस्ट ऑल। तो अब यहाँ पे आपको खुद से ये एक्टिविटी करनी है, आपको कुछ मटेरियल्स इकट्ठे करने हैं ऑब्जेक्ट, और फिर देखना है कि वो वाटर में फ्लोट करता ही नहीं करता। अब जो फ्लोट कर रहा है उसको अलग से आपको केरोसिन या ऑयल में भी डाल के देखना है कि उस पर भी फ्लोट करते हैं नहीं करते। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा फाइंड the odd one. तो इन सारी चीज़ों में हमें ऑड वन जो है वो ढूंढना है। फर्स्ट ऑप्शन, फर्स्ट पार्ट है हमारा chair, bed, table, baby, cupboard. अब जो चेयर है, बेड, टेबल और कपबोर्ड, ये सारी चीज़ें वुड की बनाई जा सकती है, सेम मटेरियल की बनाई जा सकती है, लेकिन बेबी कभी भी सेम मटेरियल का नहीं हो सकता। तो ऑब्वियसली ये क्या है हमारा ऑड वन है। नेक्स्ट है rose, jasmine, jasmine, boat, marigold, lotus. तो अब रोज, जैस्मिन, मैरीगोल्ड, लोटस ये सारे क्या हैं, फ्लावर के टाइप्स हैं, लेकिन बोट जो है ये फ्लावर नहीं है, तो ये डिफरेंट है, तो ये हमारा ऑड वन हो गया। नेक्स्ट है aluminium, iron, copper, silver and sand. तो आयरन, अल्यूमिनियम, कॉपर, सिल्वर ये सारे हमने पढ़े थे, ये मेटल्स के एग्जाम्पल है, सबकी प्रॉपर्टी सेम होगी, बट सैंड जो है वो मेटल नहीं है, तो इसकी प्रॉपर्टी डिफरेंट होगी, तो यहाँ पे ये क्या हो जाएगा, ऑड वन हो जाएगा। तो नेक्स्ट है हमारा sugar, salt, sugar, salt, sand and copper sulphate. तो कॉपर सल्फेट, शुगर और सॉल्ट क्या है, ये सारी चीज़ें डिजॉल्वेबल है इन वाटर में, बट सैंड जो है वो डिजॉल्व नहीं हो सकता, तो ये भी एक ऑड वन है यहाँ पे। तो यहाँ पे हमारा चैप्टर के क्वेश्चन आंसर्स भी खत्म हो चुके हैं, हमारे चैप्टर खत्म हो चुका है। अब आप आपको वीडियो कैसी लगी आप कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर आपको कुछ भी नहीं समझ में आया, कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। ओके, बाय बाय गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।